गोल्स ओडियो स्टोरी टेलिंग इस कार्यक्रम में मैं प्रेरना आप सभी प्यारे दोस्तों का तहे दिल से स्वागत करती हूँ तो मेरे प्यार्य दोस्तो कैसे है आप हर रोज की कहानिया सुनते हैं न दोस्तो जरूर सुनते होगे हैं न दोस्तो चलो तो फिर आज सुनते हैं एक नई कहानी आज की कहानी का नाम है आदमी और शेर एक आदमी और एक शेर में बहुत गेहरी दोस्ती थी वो हर रोज मिलते थे और साथ ही घूमते थे एक दिन वो दोनों गप्पे मारते हुए एक नगर में जा पहुँचें वहाँ उन्होंने एक मूर्ती देखी जिसमें आदमी ने शेर को दबोचा हुआ था उसे देखकर दोनों इस बात पर चर्चा करने लगे कि आदमी और शेर में कौन जादा ताकतवार है शेर कहने लगा कि वो जादा ताकतवार है और आदमी कहने लगा कि वो जादा ताकतवार है आदमी ने मूर्ती की और इशारा करके कहा वो देखो उस मूर्ती से भी यही सिध होता है कि आदमी जादा ताकतवा है ये सुनकर शेर मुस्कुराते होगे बोला यदि शेर मूर्ती बनाना जानते तो आदमी शेर के पंजो के नीचे होता तो मेरे प्यारे दोस्तों समझ गए ना आप हमें वियर्थ की भैस नहीं करनी चाहिए आपको एक कहानी कैसी लगी मुझे जरूर बताना हम सभी प्यारे दोस्तों को एक साथ जोडने के लिए मैं आरती नाएक चेंज में कर इनकी बहुत ही आवारी हूँ तो मेरे प्यारे दोस्तों मैं फिर आउंगी आपके लिए ऐसी ही एक मज़ेदार कहानी लेकर तब तक के लिए नमस्कार